नमस्कार, मैं doctor Arati Dave Lalchandani heart specialist हूँ। मैं आपको अभी बहुत ज़रूरी बातें बताने वाली हूँ क्योंकि ठंड बहुत पड़ रही है पूरे भारत में, पूरी दुनिया में। तो इस ठंड से अपने दिल को बचाने के लिए क्या करना है, मैं ये ज़रूरी बातें बताऊंगी। सबसे पहले वजह क्या है, क्यों सर्दी में इतना Heart Attack, एंजाइना और हार्ट फेलियर, मतलब पंप फेलियर, सांस फूलना, शरीर में सूजन आना, ये सारे जो दिल के लक्षण हैं ये इतने बढ़ क्यों जाते हैं? ये इसकी वजह पहले आपको समझना होगा। आपकी ओवरऑल एक्टिविटी कम हो जाती है, वेकिंग आवर्स कम हो जाता है, वर्किंग आवर कम हो जाता है, एक्टिव आवर्स कम हो जाते हैं, रेस्ट पीरियड ज़्यादा हो जाता है, प्रोस्ट्रेशन, लेटने का वक्त, जब आप लेटे हुए हैं, इनएक्टिव हैं, जब आपका मेटाबॉलिज्म बहुत लो है, ये आवर्स बढ़ गए और ये हार्ट को नुकसान करते हैं। धमनियों में कोलेस्ट्रॉल और ये फैट वगैरह प्लेटलेट्स जमा होने लग जाता है, आपके वेन्स में भी क्लॉटिंग होने लगती है। तो जब ये होता है तो आपका बीपी भी बढ़ता है, ब्लड प्रेशर इसलिए भी बढ़ता है कि ठंड में हमारी नसें सिकुड़ती हैं, वेजो कंस्ट्रिक्शन होता है, ब्लड प्रेशर बढ़ता है, डायबिटीज़ आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, अगेन जो एक रिस्क फैक्टर है हार्ट डिजीज़ के लिए। सब्जियां मिलती हैं, ग्रेन्स, मोटे ग्रेन्स भी बहुत जो टेस्टी बनते हैं, मिलेट्स है, जौ, मक्की, ये सब, बाजरा, ये जाड़े में बहुत मिलने लग जाता है, इसका प्रोडक्शन भी बढ़ता है। आप ये ज़्यादा खाते हैं। तरह तरह की सब्जियां, मटर जिसमें काफ़ी कैलोरीज होती हैं, मटर बहुत आता है, और सब्जियों के साथ ही आपका बहुत मन करेगा। हाई प्रोटीन डाइट भी वेजिटेरियंस में, मिल्क का प्रोडक्शन भी बढ़ता है, दूध के प्रोडक्ट्स में भी कैलोरीज होता है। तो दूध, दही, पनीर, कढ़ी, उसके साथ चावल, राजमा, छोले, मटर और तरह तरह की सब्जियां, फल भी ज़्यादा मिलते हैं, ये आप खाते हैं, आपका कैलोरिक इंटेक बढ़ता है, डायबिटीज़ बिगड़ जाता है। ठंड में भूख भी काफ़ी लगती है। भूख लगने से आपका खाने की आ, कम आवर्स में, वेकिंग आवर्स में खाने की फ्रीक्वेंसी भी बढ़ जाती है और इंटरवल जो आपके दो खाने के बीच में वो भी कम हो जाता है।
ओबेसिटी, मोटापा, वजन बढ़ रहा है, उसको कंट्रोल करना पड़ेगा, उसको मॉनिटर करिए। थायराइड, हाइपोथायरॉयड ज़्यादा तकलीफ़ देता है, थायराइड की कमी, थायरॉक्सिन आप जितना हार्मोन ले रहे हैं उसकी मात्रा बढ़ानी पड़ेगी, ये भी आपको तकलीफ़ दे सकता है। तो आपको सारे ब्लड टेस्ट करा के अपना नए पैरामीटर्स देखने पड़ेंगे, रिवाइज पैरामीटर। फिर आपको ECG और एको कराना चाहिए। आपके घर में बड़े बुजुर्ग होंगे, हार्ट के पेशेंट होंगे, उनको आप ज़रूर एक बार चेक कराइए किसी कार्डियोलॉजिस्ट से और उनका ट्रीटमेंट रिवाइज़ करें। जिनके angioplasty stent bypass हो चुका है वो अपना पूरा रिवाइज़ कराएं ट्रीटमेंट। डायबिटिक्स अपनी मॉनिटरिंग और फ्रिक्वेंटली करें, हो सके तो डेली शुगर चेक कर लीजिए कुछ दिन तक। इसके अलावा आप ऑनलाइन Consultation कर सकते हैं। मैं भी ऑनलाइन Consultation भी आ, करती हूँ, आपको आने की ज़रूरत नहीं है ट्रैवल करने से, आपको ठंड में ख़तरा हो सकता है, इसलिए घर से बाहर जहाँ तक हो ना निकलें। ऑनलाइन आपको वीडियो Consultation से आपको प्रिस्क्रिप्शन भी मिल जाएगा और आपसे पूरे अच्छी तरह से डिस्कशन हो जाएगा। आपकी बातों हम सुन के, आपके शिकायत सुन के, तकलीफ़ सुन करके आपको दवा भी बता सकते हैं और इंटरैक्टिव डिस्कशन हो जाएगा। मीठा ना खाएं, बहुत भारी खाना, गरिष्ठ खाना जाड़े में ना खाएं। बीएमआर लो होता है, उसको मेटाबलाइज करना, यूटिलाइज करना, डाइजेस्ट करना मुश्किल हो सकता है, पेट फूल सकता है। ज़्यादा लंबे आवर्स आप बैठते हैं, जैसे टीवी के सामने बैठे हैं या कुछ काम नहीं कर रहे हैं, ठंड के मारे अगर रजाई में घुस के बैठे हैं या इलेक्ट्रिक ब्लैंकेट के ऊपर बैठे हैं तो आप हिलते नहीं हैं, आपकी कैलोरीज बर्न नहीं होती, वज़न बढ़ता है। इसलिए बहुत हैवी खाना ना खाएं। बार बार आप खा सकते हैं लेकिन कम कम, और भारी खाना ना खाएं। नॉनवेज बिल्कुल अवॉइड करें, नॉनवेज ना खाएं। वैसे भी नॉनवेज मैं मना करती हूँ, खास करके हार्ट पेशेंट्स के लिए, तो नॉन वेजिटेरियन डाइट ना खाएं। खाते ही सोए ना, बीच बीच में आप लेटे भी हैं, रेस्ट भी कर रहे हैं, तो बीच बीच में उठ के थोड़ा एक्टिव हो जाएं, एक्सरसाइज करें अपने सारे बॉडी पार्ट्स को, हाथ को, फिंगर्स को भी, और नीज़, एंकल्स, थाइज सबको एक्सरसाइज करें। टोज़, गर्दन का एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, बैक का एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। और एक साइकिल ऑफ एक्सरसाइजेज सुबह कर ले तो अच्छा है। आउटडोर्स अगर नहीं जा पाए बहुत ठंड की वजह से, जिम भी आप छोड़ सकते हैं, पर एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। योगा बहुत ज़रूरी है, प्राणायाम ज़रूर करें, मेडिटेशन तो हमेशा की भांति करें, पर प्राणायाम में हर तरह का प्राणायाम करें। प्राणायाम करने से ठंड भी दूर हो जाते हैं, ठंड कम लगती है। नहाना आप गर्म पानी से ही नहाएं, नहीं तो थर्मल शॉक हो सकता है ठंडे पानी से और आपके मसल्स अकड़ सकते हैं। उसी तरह हार्ट में सडन डेथ भी हो सकता है, हार्ट सडन स्टॉप कर सकता है।
एक हम लोगों का डायर्नल रिदम होता है, उसको फॉलो करने की कोशिश करें। सुबह जल्दी उठना, ये मेंटेन रखें। अंधेरे में उठना पड़ सकता है क्योंकि सनराइज़ देर से होता है। सुबह जल्दी उठिए, सुबह आपके अच्छे हार्मोन सिक्रीट होते हैं बॉडी में, आपको अच्छे ह्यूमर्स मिलते हैं बॉडी में, वो उनको यूटिलाइज़ करते हैं जब आप एक्टिव हो जाते हैं सुबह, उनका फ़ायदा मिलता है आपको, स्टेरॉइड लेवल बढ़ता है। रात को देर तक जगना जाड़े में खास करके ठीक नहीं है, ठंड भी बढ़ जाती है, टेम्परेचर कम हो जाता है और रात में जगने से फिर आपका अगला दिन का साइकिल भी बिगड़ता है और आपका डाइजेशन वगैरह सब अफेक्ट हो जाता है। तो दिन में ना सोएं, दिन छोटे होते हैं और अपना एक्सरसाइज रूटीन, वॉक ज़रूर करें। स्लीपिंग आवर्स को लगभग उतना छः से आठ घंटा रखें, उससे ज़्यादा ना रखें। सब्जी फल ज़्यादा खाएं क्योंकि ताज़ी सब्जी फल मिलती है, इसको आप ज़्यादा खाएं। और फिर भी कोई दिक्कत हो, ज़रा सा भी एंजाइना हो तो आप अपने डॉक्टर को दिखाएं। वार्म अप पीरियड है, रजाई से निकल कर थोड़ी देर अपना हाथ पैर चला लें और थोड़ा एक्टिव होके थोड़ा सा वार्म अप एक्सरसाइजेस बेड पे करके तब उठें। उसी तरह बाहर जाना हो तो आप पहले आप घर से बाहर निकल लें कि पहले अपना टेम्परेचर नॉर्मलाइज कर दें, इस आ, हीटर वगैरह बंद करके एक ट्रांजिशन पीरियड थोड़ा दस मिनट का दे के तब बाहर निकलें। एकदम बाहर निकलते ही जो ठंडी हवा लगती है उससे एंजाइना और Heart Attack हो सकता है। आज मैंने आपको बहुत ज़रूरी जानकारी दी है ठंड में दिल की बीमारियों से बचाव की, ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।